कश्मीर से, जहां कुपवाड़ा में बर्फीले तूफान में दबने से 3 जवान शहीद हुए हैं और 2 की मौत हो गई है। इस खबर की पूरी जानकारी देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रिया।
जी निहारिका, यहाँ पर जम्मू कश्मीर में लगातार 48 घंटों से बर्फबारी हो रही है और कई जगहों पर भारी बर्फबारी हो रही है। बर्फीला तूफान आने से यहाँ पर 3 जवान शहीद हो गए हैं और 2 अभी भी लापता बताए जा रहे हैं। और उसके साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि बहुत सारे जवान ऐसे हैं जो कि बंकर्स में अभी भी दबे हुए हैं, उन्हें ढूंढने की लगातार कोशिश की जा रही है, रेस्क्यू ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं। और लगातार 48 घंटे में यहाँ पर अगर देखा जाए तो दो बार दो जगहों पर यहाँ पर बर्फीला तूफान आ चुका है। इससे पहले सोनमर्ग में भी आया था और वहां पर 5 आम लोगों की मौत हो गई थी बर्फीले इस तूफान की चपेट में आने से और बर्फ में दबने की वजह से। और वहीं आज जो बर्फीला तूफान आया उसमें 3 जवान शहीद हो गए हैं। ये 45 RR के जवान बताए जा रहे हैं और साथ ही साथ यहाँ पर 5 जवान जो थे उस चपेट इस बर्फीले तूफान की चपेट में आ गए थे। 3 जवान अभी तक शहीद हो चुके हैं, 2 जवान अभी भी लापता बताए जा रहे हैं। उन्हें लगातार ढूंढने की कोशिश की जा रही है, रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है और साथ ही साथ आसपास के जितने भी इलाके हैं वहां सभी जो जवान हैं वो लगातार वहां पर पहुंच रहे हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन में मदद भी कर रहे हैं। और जितने बंकर्स में अभी भी जो जवान बाकी जो दबे हुए उनकी आशंका जताई जा रही है कि कई जवान जो है वो अभी भी वहां पर दबे हुए हैं, तो उन्हें भी निकालने की कोशिश की जा रही है। अभी तक कोई नंबर सामने नहीं आया है कि क्या कोई जवान वहां पर दबे हुए हैं भी या फिर नहीं, लेकिन फिलहाल आशंका ये है कि वहां दबे हुए हैं तो उन्हें भी उस पूरी बर्फ को हटाने की कोशिश की जा रही है और वहां से भी रेस्क्यू ऑपरेशन करने की पूरी।